One day exams are not the game of participants, it is the game of players. जो एक दिवसीय परीक्षाएं हैं ये भागीदारों का परीक्षा नहीं है, ये खिलाड़ियों की परीक्षा है। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम आपसे चर्चा करेंगे ssc के पैटर्न में जो प्रश्न पूछे जाते हैं, 25 क्वेश्चन ssc के पैटर्न पर आधारित हैं। ये ये क्वेश्चन बिल्कुल मिसलेनियस हैं, हर एक टॉपिक से कुछ कुछ क्वेश्चन लिए गए हैं और जिस पैटर्न पे ssc क्वेश्चन पूछती है उसी पैटर्न पे हम आज आपके सामने इस वीडियो में सारे क्वेश्चन सॉल्व कराएंगे। आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी दबा दें, जिससे कि हमारा जो नया वीडियो है उसका अपडेट सबसे पहले आप तक पहुंच सके। आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन ये रहा आपके सामने स्क्रीन पर। पहला क्वेश्चन है कि sec 5a और माइनस फिफ्टीन की वैल्यू cosec 15 माइनस टू ए के बराबर है, तो आपको क्या बताना है, cos a sin 2a और tan 1.5a। तो देखिए हम जानते हैं कि sec 90 माइनस थीटा किसके बराबर होता है, cosec थीटा के बराबर होता है। तो हम इस sec थीटा को क्या लिख सकते हैं, cosec 90 माइनस थीटा, तो 90 माइनस फाइव ए प्लस ये 15 हो जाएगा और इसको ज्यों का त्यों रखते हैं, cosec 15 माइनस टू ए, cosec से cosec कट जाएगा, हमारे पास क्या बचा, 19 माइनस फाइव ए प्लस का 15 is equal to 15 minus का टू ए, है कि नहीं। 15 से 15 ये कट जाएगा, 5 ये वहां चला जाएगा और टू फाइव ए में से टू ए गए three A, three A is equal to ninety, तो ए की वैल्यू कितनी आ गई, 30 डिग्री आ गई। ए की वैल्यू कितनी आ गई, 30 डिग्री आ गई। अब आपसे इसकी वैल्यू पूछ रखी है तो आपको कुछ नहीं करना, सिंपल सा ए की वैल्यू पुट कर देनी है। कॉस ए, कॉस यानी कॉस 30 प्लस साइन टू ए, तो two into thirty is equal to sixty, तो sine 60 plus tan one point five A, one point five A into thirty, tan forty five हो जाएगा। कॉस 30 की वैल्यू कितनी होती है, रूट थ्री बाई टू होती है और साइन 60 की वैल्यू भी रूट थ्री बाई टू होती है और टेन फोर्टी फाइव की वैल्यू 1 होती है। तो root three by two, root three by two, two root three by two हो जाएंगे, तो ये रूट थ्री हो जाएगा और ये प्लस वन हो जाएगा। तो ये हमारा क्या आ गया, आंसर आ गया। तो हमारा कौन सा ऑप्शन हो जाएगा, हमारा डी ऑप्शन आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। अगला सवाल क्या है, ये सिंप्लीफिकेशन का क्वेश्चन है और सिंप्लीफिकेशन के जो सवाल है वो बोर्ड मास के यूज करके हो जाते हैं। तो इस प्रश्न को हम सॉल्व करेंगे, इस प्रश्न को हम सॉल्व करेंगे। आपको क्या दे रखा है, ये बड़ा ब्रैकेट 6 माइनस ये मंझला ब्रैकेट, फिर सेवन बाई टू प्लस छोटा bracket five by four divided by five by two, छोटा ब्रैकेट, ये मंझला ब्रैकेट और ये बड़ा ब्रैकेट और मल्टीप्लाई बाई सेवन। अब हम इसको सॉल्व करेंगे तो छः माइनस सात बटा दो ज्यों का त्यों, पहले हम इसको सॉल्व कर लेंगे तो पाँच बटे चार और पाँच बटे दो डिवीजन किस में चेंज हो जाता है, मल्टीप्लिकेशन में चेंज हो जाता है। तो ये हमारा क्या हो जाएगा, पाँच से पाँच कट जाएगा और दो दूनी चार, तो सात बटे दो एक बटे दो कितना हो जाएगा आठ, सात बटे दो एक बटे दो आठ बटे दो, तो आठ बटे दो चार होता है, तो छः माइनस चार गुणा कितना बचा सात, छः में से चार गए दो बचे, दो गुणे सात, तो कितना आंसर आ जाएगा, चौदह आंसर आ जाएगा। तो हमारा कौन सा ऑप्शन हो जाएगा, सी ऑप्शन हमारा आंसर हो जाएगा। चलिए चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या कह रहा है, ये डीआई का प्रश्न है और इस प्रश्न में बोला है कि 2015 से लेकर के 2019 तक तीन विश्वविद्यालय में आ, <clears throat> में दाखिल लड़कियों की संख्या को दर्शाता है। तो सारणी में हाँ ये रहा क्वेश्चन स्क्रीन पे। तो बताना ये है कि 2019 और 2015 में दाखिल लड़कियों की संख्या के बीच का अंतर के लिए न्यूनतम है। अच्छा, तो देखो आपके पास तीन विश्वविद्यालय हैं, ए बी एंड सी। तो ए बी और सी में विश्वविद्यालय में 2015 और 2019 के बीच जो न्यूनतम वैल्यू है वो कौन से विश्वविद्यालय के लिए है? तो आप देखिए 2015 से लेके 2019 तक देखना है। ए और बी में डिफरेंस कितना है, 25,000 में से 15,000 गए कितने हजार बचे, 10,000 बचे। बीस हजार में से 10,000 गए कितने बचे, 10,000 बचे। एंड 5,000 और 22,500 में डिफरेंस कितने का है, 17,500 का डिफरेंस है। तो सबसे ज़्यादा डिफरेंस इसमें है, उसने न्यूनतम पूछा है तो न्यूनतम किसमें है, ए में है और बी में है। तो हम क्या आंसर लगा देंगे, both university A and B, both university, क्योंकि ए और बी दोनों के लिए ही बराबर मान है, तो न्यूनतम किसके लिए हो जाएगा, ए और बी के लिए न्यूनतम हो जाएगा। अगला प्रश्न, ये प्रश्न क्या कह रहा है, एक हॉस्टल में 50 छात्र थे, दस, दस, दस से बढ़ जाता है तो 80 रुपया दैनिक खर्चा बढ़ जाता है, 5 बैग घट गया तो छात्रों का कुल व्यय कितना था। तो देखिए कितने 50 से 10 छात्र कितने हो गए, 60 हो गए, तो 60 छात्र हो गए। औसत हमने माना पुराना एक्स था, अब 5 कम हो गया तो ये एक्स माइनस पाँच हो जाएगा, और 50 छात्र का औसत हमने एक्स माना है, इसका डिफरेंस कितना दिया है, 80 दिया है, क्योंकि औसत जो है 80 बढ़ गया। तो इसको सॉल्व कर दो आप, तो ये क्या हो जाएगा, साठ एक्स माइनस के तीन सौ माइनस के पचास एक्स बराबर कितना, अस्सी हो जाएगा। साठ में से पचास गए दस एक्स हो जाएंगे, अस्सी और तीन सौ जुड़ेंगे तो तीन सौ अस्सी हो जाएंगे। तो एक्स की वैल्यू कितनी आ गई, अड़तीस आ गई। उसने बोला यह है कि पचास का कुल व्यय, तो एक व्यक्ति का खर्चा अड़तीस है, तो पचास छात्रों का खर्चा कितना हो जाएगा, पचास गुणे अड़तीस हो जाएगा। तो जीरो, पाँच अट्ठे चालीस का जीरो हासिल किया ही चार, पाँच तिया पंद्रह और चार उन्नीस, तो हमारा आंसर कितना हो जाएगा, उन्नीस सौ हमारा आंसर हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये हमारा पावर एंड सर्ट्स का क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन में देखिए क्या दे रखा है, आपको दिया हुआ है दो सौ तैंतालीस की power n upon five into three की पावर टू एन प्लस का वन अपॉन नाइन की पावर एन इंटू थ्री की पावर एन माइनस वन। अब देखिए दो सौ तैंतालीस को हम क्या लिख सकते हैं, दो सौ तैंतालीस को हम तीन की घात पाँच लिख सकते हैं। तो तीन की घात घात पाँच गुणे एन बटा पाँच इंटू तीन की घात two n plus one upon नौ को हम क्या लिख सकते हैं, तीन की घात दो लिख सकते हैं। तो ये थ्री की पावर टू एन हो जाएगा और थ्री की पावर एन माइनस वन। हम इस बात को भली भांति जानते हैं कि गुणा में घातें जुड़ती हैं, गुणा में घातें जुड़ती हैं, तो इसमें गुणा में घातें जुड़ती हैं, कब जुड़ती हैं, जब आधार समान हो। तो ये क्या हो जाए, यहाँ भी थ्री है, यहाँ भी थ्री है, और ये पाँच से पाँच कट जाएगा, तो ये हो जाएगा थ्री एन प्लस का वन। यहाँ पर भी आधार समान है, ये हो जाएगा थ्री की घात थ्री एन माइनस के वन। अब ये भाग भाग में आ गया, आधार समान है, तो हम ये भी जानते हैं कि भाग में घातें घटती हैं, तो थ्री एन प्लस वन में से थ्री एन माइनस वन जाएंगे तो थ्री एन से थ्री एन कट जाएंगे, माइनस के वन प्लस का हो जाएगा, तो तीन की घात दो हमारा क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। तो हमारा आंसर क्या आ जाएगा, नाइन हमारा आंसर आ जाएगा। चलिए अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। अगला सवाल हमारा क्या कह रहा है, अगला सवाल हमारा क्या कह रहा है, दो हज़ार अठारह से दो हज़ार उन्नीस तक सब्जी के कुल उत्पादन में वृद्धि प्रतिशत में कितनी है, दो हज़ार अठारह से दो हज़ार उन्नीस, तो ये अठारह है ये उन्नीस है, तो आप अठारह का जोड़ दीजिए। अठारह में सब्जी कितनी सेल हुई, सात सौ और पाँच सौ, बारह सौ सत्तर, यहाँ हुई बारह सौ सत्तर है ना। दो हज़ार उन्नीस में कितनी हुई, आठ सौ, छः सौ, चौदह सौ, ये हुई चौदह सौ नब्बे। इन दोनों का डिफरेंस देख लीजिए, तो ये जीरो, नौ में से सात गए दो बचे, चार में से दो गए दो बचे, यानी दो सौ बीस की वृद्धि हुई है। और दो हज़ार दो हज़ार अठारह के रिस्पेक्ट में तो परसेंट में क्या हो जाएगा, दो सौ बीस की इंक्रीमेंट हुआ है, बारह सौ सत्तर की कंपैरिजन में गुणा कितना कर देंगे, सौ कर देंगे, तो इसको सॉल्व करने के बाद आपको मिलेगा सत्रह दशमलव तीन दो परसेंट। तो आपका आंसर कौन सा हो जाएगा, डी आपका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, इस क्वेश्चन में देखिए क्या दे रखा है, A plus B plus C की वैल्यू दे रखी है, इसकी भी वैल्यू दे रखी है और आपको इसकी वैल्यू बतानी है। तो इसका सीधा सीधा एक फॉर्मूला होता है, क्या होता है, A cube plus B cube plus C cube minus three A B C is equal to A plus B plus C bracket closed A plus B plus C का होल स्क्वायर माइनस के three A B plus B C plus C A। ठीक है, अब आपको केवल वैल्यू पुट करनी है। इसकी वैल्यू कितनी दे रखी है, अब इसकी वैल्यू आपको 175 दे रखी है, इज इक्वल टू इसकी वैल्यू कितनी दे रखी है, 7 दे रखी है, ब्रैकेट क्लोज्ड, ये 7 का स्क्वायर माइनस के 3, यहाँ पे A B plus B C और प्लस सी ए। ठीक है, अब ये क्या हो जाएगा, 7 से इसको काट दीजिए, सात दूनी चौदह और सात पन्ना पैंतीस बराबर उनचास माइनस के three A B plus B C plus C A, है ना। ये वाला पार्ट यहाँ आ जाएगा तो ये कितना हो जाएगा, three A B plus B C plus C A, और 25 वहाँ चला जाएगा तो उनचास में से 25 जाएंगे तो कितने बचेंगे, 24 बचेंगे, और ये 3 यहाँ आ जाएगा तो आपकी वैल्यू क्या आ जाएगी, A B plus B C plus C A बराबर आपका आ जाएगा आंसर चौबीस बटे तीन, तो कितना आंसर हो जाएगा आपका, 8 आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या कह रहा है, लड़के लड़कियों का अनुपात दे रखा है पचास, ढाई सौ लड़के बढ़े, चार सौ लड़कियां बढ़ी, तो जो नया अनुपात है वो कितना हो गया, दो अनुपात तीन हो गया। बताइए कि कितनी लड़कियां स्कूल में अभी कितनी लड़कियां हैं, तो बड़ा सिंपल है, मान लो कि पहले पाँच एक्स थी और, और ये लड़कियां सात एक्स थी, है ना। लड़के कितने बढ़ गए, ढाई सौ बढ़ गए, और यहाँ पे लड़कियां कितनी बढ़ गई, साढ़े चार सौ बढ़ गई। इससे रेशियो कितना हो गया, दो अनुपात तीन हो गया। इसमें आप डायरेक्ट कंपोनेंडो डिविडेंडो लगा दीजिए या डायरेक्ट क्रॉस मल्टीप्लाई भी आप कर सकते हैं, जिसमें भी आप कंफर्टेबल हो। मैं इसमें कंपोनेंडो डिविडेंडो लगाता हूँ तो सात पाँच कितना हो जाएगा, बारह एक्स हो जाएगा, प्लस चार सौ दो सौ कितना हो जाएगा, सात सौ हो जाएगा, और ए माइनस बी तो ये हो जाएगा माइनस का टू एक्स, और माइनस के कितने हो जाएंगे, दो सौ बराबर दो तीन पाँच होता है, और दो में से तीन गए माइनस का एक, माइनस यहाँ पे कॉमा ले लेंगे तो कट जाएगा, ये हो जाएगा बारह एक्स प्लस के सात सौ बराबर पाँच दूनी दस एक्स और प्लस का कितना एक हज़ार, है ना। अब आपके बारह एक्स में से दस एक्स जाएंगे तो कितने बचेंगे, दो एक्स बचेंगे। एक हज़ार में से सात सौ जाएंगे तो कितने बचेंगे, तीन सौ बचेंगे। तो एक्स की वैल्यू आपकी कितनी आ जाएगी, डेढ़ सौ आ जाएगी। एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी, डेढ़ सौ आ जाएगी। अभी उसने पूछा कैसे लड़कियों की संख्या, तो लड़कियों की संख्या कितनी है, सात एक्स प्लस चार सौ, तो सात एक्स प्लस चार सौ, तो सात गुणे डेढ़ सौ और प्लस के साढ़े चार सौ, तो ये कितना हो जाएगा, एक हज़ार पचास प्लस साढ़े चार सौ, एक हज़ार पचास प्लस साढ़े चार सौ, तो टोटल आंसर क्या आ जाएगा हमारा, पंद्रह सौ आ जाएगा। यानी अभी वर्तमान में जो लड़कियों की संख्या है वो कितनी है, पंद्रह सौ है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। इस प्रश्न में क्या पूछा है इसने, आपसे ए सी डी की वैल्यू पूछी है, एंगल ए सी डी की वैल्यू पूछी है। तो देखिए ये रेडियस है, ये टेंजेंट है, तो हम जानते हैं रेडियस टेंजेंट पे क्या होता है, परपेंडिकुलर होता है। ये 118 है, ये एक ट्रायंगल है, तो ये वाला और दूसरा ये भी रेडियस है, ये भी रेडियस है, तो ये दोनों इक्वल होंगे। तो 180 में से 180 में से 18 आप 118 घटा देंगे तो कितने आ जाएंगे, ये आपका बासठ आ जाएगा। और बासठ का हम हाफ कर देंगे तो कितना आ जाएगा, 31। तो यानी ये वाला एंगल 31 है, ये वाला एंगल 31 है, ये पूरा 90 है, तो उसने ये वाला एंगल पूछा है, तो एंगल ए सी डी क्या हो जाएगा, एंगल ए सी डी हो जाएगा 90 डिग्री माइनस 31 डिग्री, तो आपका आंसर क्या आ जाएगा, 59 डिग्री। आपका आंसर क्या आ जाएगा, 59 डिग्री। ठीक है, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला प्रश्न हमारा क्या कह रहा है, अगला प्रश्न हमारा कह रहा है कि x plus one upon x की वैल्यू माइनस टू है। तो ये वाली जो सिचुएशन है ये तभी पॉसिबल है जब x की वैल्यू क्या होगी, माइनस वन होगी। यानी अगर हम x की वैल्यू माइनस वन रखेंगे तो x plus one upon x की वैल्यू क्या हो जाएगी, माइनस टू हो जाएगी। उसने आपसे इसकी वैल्यू पूछी है, तो माइनस वन की पावर अगर ऑड हो तो माइनस वन ही आता है, और माइनस वन की पावर अगर इवन हो तो प्लस वन आता है। तो ये ऑप्शन आंसर क्या आ जाएगा, जीरो। तो आपका आंसर क्या आ जाएगा, जीरो। नेक्स्ट क्वेश्चन, ठीक है, देखिए एक बेलनाकार सांचा, तो सबसे पहले हम बेलनाकार सांचा बनाते हैं, ये और ये, ठीक है, ये और ये और ये और ये, ये क्या हो गया, एक बेलनाकार सांचा। परंतु ये कैसा है, ये होलो है, यानी इसके अंदर का पार्ट जो है वो खाली कर लिया गया है। ठीक है, तो अब ये कुछ इस तरह की आकृति है। इसकी जो ऊंचाई है वो कितनी दे रखी, यहां से यहां तक की जो ऊंचाई है कितनी दे रखी, 2.5 मीटर। और बाहरी त्रिज्या और भीतरी त्रिज्या, यानी यहां से यहां तक की जो रेडियस है, कैपिटल आर कह सकते हो आप, बड़ी त्रिज्या जो है वो है 14 सेंटीमीटर। और इसका जो छोटा छोटा वाला बेलन है ये अंदर से दिख रहा है, इसकी जो छोटी त्रिज्या है वो है 7 सेंटीमीटर। कितनी है, 7 सेंटीमीटर। अब आपसे क्या कहा, पृष्ठीय क्षेत्रफल का योग क्या होगा, इसके अंदर भाग, अंदर वाले भाग और बाहर वाले भाग, यानी जो बेलन होता है वो कुछ इस तरह से होता है, ठीक है। अब मान लो ये कि होलो है, तो आपको अंदर वाले भाग का पूरा क्षेत्रफल निकालना है, साथ में इसके बाहर वाले भाग का। तो अंदर वाले भाग का जब हम निकालेंगे तो छोटी वाली त्रिज्या यूज करेंगे, और जब हम बाहर वाले भाग का क्षेत्रफल निकालेंगे तो हम बड़ी त्रिज्या यूज करेंगे। यानी यहाँ पे हमें दो बार बेलन के लेटरल सरफेस एरिया का फॉर्मूला यूज करना है। आइए देखते हैं कैसे करेंगे, ठीक है। तो अंदर वाले भाग का एरिया और साथ में ये बाहर वाले भाग का एरिया, तो lateral surface area is equal to two pi, बड़े वाले का two pi R H plus छोटे वाले का टू पाई आर एच, है ना। अब यहाँ पे आप देख रहे होंगे कि टू पाई एच क्या है, कॉमन है, टू पाई एच कॉमन है, और ये क्या बड़ा आर और ये क्या छोटा आर, तो टू ज्यों का त्यों। पाई की वैल्यू कितनी होती है, बाईस बटे सात, है ना। एच कितना है, two point five metre, two point five metre into R plus R, बड़ा आर चौदह ए सात, तो ये कितना हो जाए इक्कीस। अब चूंकि ये सेंटीमीटर में है तो इसको मीटर में बनाने के लिए हम क्या करेंगे, सौ से डिवाइड कर देंगे। ये डेसिमल हट जाएगा तो यहाँ क्या आ जाएगा, जीरो आ जाएगा। अब इसको आप काट दीजिए, सात ती इक्कीस, पच्चीस चौके सौ, है ना। फिर ये दो से ये बीस बार, है ना, दो ग्यारह बाईस, दो ढाई के बीस, ये कितना हो गया ग्यारह तीन तैतीस बटे दस, तैतीस बटे दस कितना होता है, तैतीस बटे दस कितना होता है, थ्री पॉइंट थ्री मीटर स्क्वायर। तो हमारा क्या आंसर हो जाएगा, हमारा आंसर हो जाएगा बी, यानी इसका जो लेटरल सरफेस एरिया है वो कितना हो जाएगा, थ्री पॉइंट थ्री मीटर स्क्वायर। चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं। ये प्रश्न क्या है, ये आपको दिया हुआ है और आपको सेक थीटा टेन थीटा की वैल्यू निकालनी है। तो इस प्रश्न में हम क्या करेंगे, आप देखिए, three cos square theta minus four sine theta plus one is equal to zero, है ना। कॉस स्क्वायर थीटा को हम क्या लिख सकते हैं, कॉस स्क्वायर थीटा को लिख सकते हैं हम one minus sine square theta और माइनस के फोर साइन थीटा और प्लस का one is equal to zero, है ना। ये क्या हो जाएगा, three minus three sine square theta minus four sine theta plus one is equal to zero. Three और वन क्या हो जाएंगे, फोर, तो हमें क्या मिला, minus three sine square theta minus के four sine theta plus four is equal to zero. Let Let x is equal to sine theta या sine theta is equal to x, तो ये हमारा क्या हो जाएगा, minus three x square minus के फोर एक्स प्लस का four is equal to zero, या माइनस का मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये कैसे कन्वर्ट हो जाएगी equation, three x square plus four x minus का four is equal to zero. तीन चौके बारह, गुणा करने से बारह आना चाहिए, जोड़ने से चार एक्स आना चाहिए, तो हम इसको क्या लिख सकते हैं, सिक्स एक्स माइनस की टू एक्स माइनस की four is equal to zero, है ना। इसमें इसमें थ्री एक्स कॉमन ले लीजिए तो ये क्या हो जाएगा, एक्स प्लस टू, यहाँ पे माइनस टू कॉमन ले लीजिए, ये क्या हो जाएगा, x plus two is equal to zero. अब हमें क्या मिल गया, थ्री एक्स माइनस टू, यहाँ पे क्या मिला, x plus two is equal to is equal to क्या, जीरो, ये टू है, है ना। अब यहां से आपको x की जो वैल्यू मिलेगी वो कितनी मिलेगी, दो वैल्यू आएंगी, एक तो थ्री एक्स माइनस के two is equal to zero, तो यहां से x की वैल्यू क्या मिली, टू बाई थ्री, है ना। अगर दूसरा वाला पार्ट यूज करेंगे तो x की वैल्यू कितनी आएगी, माइनस के टू आएगी, है ना। अब आपको ये वाली वैल्यू यूज नहीं करना है, आप ये करेंगे। x हमने क्या माना था, साइन थीटा माना था, x हमने क्या माना था, साइन थीटा माना था, तो साइन थीटा क्या होता है, परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेन्यूज। क्या होता है, परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेन्यूज। तो आप एक राइट एंगल ट्रायंगल बना लीजिए, है ना, ये 90 डिग्री, परपेंडिकुलर कितना है, ये कितना है दो, हाइपोटेन्यूज कितना है तीन, तो ये बेस कितना हो जाएगा, अंडर रूट तीन तरीके नौ में से चार गए, अंडर रूट पांच। आपसे क्या पूछा उसने, sec theta plus tan theta, क्या पूछा, सेक थीटा और प्लस टेन थीटा। तो सेक थीटा क्या होता है, cos theta base upon hypotenuse, तो ये क्या हो जाएगा, hypotenuse upon base. Tan theta क्या होता है, परपेंडिकुलर अपॉन बेस, तो परपेंडिकुलर अपॉन बेस, तो हाइपोटेन्यूज प्लस परपेंडिकुलर, तो हाइपोटेन्यूज प्लस पांच हो जाएगा, ये रूट पांच, तो पांच अपॉन रूट पांच, तो क्या आएगा, रूट पांच, तो आंसर क्या हो जाएगा, रूट फाइव, तो सी हमारा आंसर हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट प्रश्न हमारा क्या कह रहा है, ये कह रहा है कि m जो है, m क्या है आपका बाई जेड का मिड पॉइंट है, ठीक है, और आपको एक्स एम जेड कितना दे रखा है, आपको ये दे रखा है 32 डिग्री, एक्स एम जेड, ये वाला पार्ट आपका है कितना, 32 डिग्री, ठीक है, कितना है 32, और आपका एक्स वाई जेड ये कितना है 16 डिग्री, है ना, कितना है ये 16 डिग्री। आपको क्या निकालना, एक्स जेड और वाई, ठीक है। तो ये वाला जो पार्ट है ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका, ये पूरा 180 है तो ये हो जाएगा 148 डिग्री, कितना हो जाएगा 148 डिग्री, ठीक है। अब देखिए ये 148 ये 16, तो ये वाला पार्ट कितना हो जाएगा 16 डिग्री, कितना हो जाएगा 13 डिग्री। अब देखो ये ए वाला ट्रायंगल कैसा है, आइसोसेलेस ट्रायंगल, ये मिड पॉइंट है, तो ये वाला ये वाला एंगल कितना दिया 32 डिग्री, तो ये जो दोनों एंगल हैं कैसे हो जाएंगे इक्वल, ये 32 है तो ये कितना हो जाएगा 148। तो माना कि दोनों एंगल का जोड़ टू एक्स है, तो two x is equal to one forty eight, तो एक्स इज इक्वल टू कितना आ जाएगा टू सेवन जा फोर्टी और टू फोर जा एट, तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, आपका आंसर डी हो जाएगा 74 डिग्री। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, यहां देखिए ये दे रखा है, ये 72 से डिवाइड है, तो 72 के कितने फैक्टर होते हैं, दो फैक्टर होता है, एक तो 9 होता है और 8 होता है, 9 8 72, 9 8 72। अब यहाँ पे यानी आपको 8 का डिविजिबिलिटी रूल लगाना है और किसका डिविजिबिलिटी रूल लगाना है, 9 का डिविजिबिलिटी रूल लगाना है। तो यहाँ पे आप एक्स वाई की वैल्यू 1 2 3 4 5 6 7 8 रख के देखिए कि ये वाली संख्या जो है 8 से कब कटेगी। तो हमने 8 रखा, जब हम यहाँ पे 8 रखेंगे तो क्या हो जाएगा, आठ एकम आठ, आठ दो नहीं कट रहा, सात रखा, आठ एकम आठ, आठ दो नहीं सोलह कट गया, यानी बाई की वैल्यू कितनी आ गई, 7 आ गई, है ना, बाई कितनी आ गई, 7 आ गई। अब हमें 7 आ गई, 9 से कटना तो 9 से ये कट जाएगा, ये वाला पार्ट कट जाएगा, बाई हमने क्या रखा 7, तो 7 और 2 9 ये कट जाएगा, 6 और 4 10। अब 9 से कटवाना है तो 10 में कितना जोड़ेंगे 8, तभी कटेगा, यानी x की वैल्यू कितनी आ गई हमारी, x की वैल्यू कितनी आ गई 8 आ गई। हमें किसकी वैल्यू बतानी, two x plus three y, तो आठ दूनी सोलह और सात ती इक्कीस, सोलह इक्कीस कितना होता है 37, तो आंसर क्या हो जाएगा 37। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, ये डीआई का क्वेश्चन है ना, इसमें क्या पूछा है आपसे, चार्ट ए बी सी तीन यूनिवर्सिटीज में गर्ल्स दे रखी हैं, आपसे प्रश्न क्या किया है इन्होंने, प्रश्न किया है कि 2017 में दाखिल लड़कियों की संख्या का औसत कितना है इन 2017, है ना। तो सबसे पहले हम क्या करें, 2017 को देखेंगे, हमने इसको देखा, हमें क्या बताना है, औसत 3 है, तो ये वाला पार्ट ये वाला पार्ट इसको जोड़ना है, तो औसत बताना है, तीनों को जोड़ के हम 3 से भाग देंगे तो हम यहीं एडवांस में दे देंगे, तीस सात इक्कीस पाँच पंद्रह, ये कितना हो जाएगा 7500, तीन चौके बारह, ये कितना हो जाएगा 4000, ती पाँच पंद्रह, ये कितना हो जाएगा 5000, है ना। जोड़ दीजिए 5 4 9 7 16, यानी एवरेज कितना आ गया 16,500। बात एक ही है, या तो आप तीनों को जोड़ के 3 से भाग दे दो या इंडिविजुअली दे दो, बात बराबर ही है। तो ये कितना आ गया 16,500। तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, आपका आंसर हो जाएगा बी, बी आपका आंसर हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला प्रश्न है देखिए जेड एक्स वाई आपको 132 यानी ये वाला एंगल 132 दे रखा है, और एक्स जेड एक्स पी और वाई पी ये इक्वल, ये ये दोनों इक्वल हैं। तो ओके, आपको एक्स जेड वाई ये वाला पार्ट आपको बताना है। देखिए अगर ये दोनों साइड इक्वल है, इसका मतलब ये वाला एंगल ये वाला एंगल इक्वल होगा, तो हमने इसको क्या माने एक्स, इसको भी क्या माने एक्स, ठीक है। अब ये दोनों इसके इंटीरियर एंगल, तो ये एक्सटीरियर एंगल कितना हो जाएगा एक्स ए एक्स, तो ये one eighty minus two x, तो ये कितना हो जाएगा टू एक्स, ठीक है टू एक्स। अब यहाँ देखो ये टू एक्स हो गया, तो ये अब ये टू एक्स है तो ये वाला पार्ट कितना हो जाएगा, ये वाला पार्ट भी टू एक्स हो जाएगा, क्योंकि ये दोनों साइड कैसी है बराबर, तो ये वाला एंगल इस वाले एंगल ये दोनों इसके लिए एक्सटीरियर एंगल है, तो एक्स प्लस टू एक्स बराबर क्या करेंगे हम वन थर्टी टू, तो थ्री एक्स बराबर क्या हो जाएगा वन थर्टी टू, तो x बराबर क्या आ जाएगा तीन चौकी बारह और तीन चौकी बारह। अब x की वैल्यू कितनी आ गई चवालीस डिग्री, और चूंकि ये एंगल कितना है टू एक्स, तो चवालीस दूनी अट्ठासी, हमारा आंसर क्या हो जाएगा अट्ठासी डिग्री, ठीक है। अगले प्रश्न पे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन। हाँ ये देखिए स्पीड डिस्टेंस टाइम से है। आदमी की चाल क्या है पांच मीटर पर सेकेंड, ट्रेन की चाल क्या है पचास मीटर पर सेकंड, पीछे से आ रही है यानी समान दिशा में, और हम जानते हैं समान दिशा में चाल क्या होती है घट जाती है, चाल कितनी हो गई पैंतालीस मीटर पर सेकंड। एक प्लेट एक ट्रेन दस सेकंड में पार कर जाती है किसको 500 मीटर के एक ट्रेन को पार कर जाती है, ठीक है। एक आदमी पांच मीटर पर सेकंड गति से साइकिल की यात्रा करता है, उसी दिशा में पचास मीटर की सेकंड पीछे आ रही एक ट्रेन उसे, यानी वो ट्रेन इस आदमी को पांच सेकंड में पा, पा, पाँच दस सेकंड में पार करती है, तो ट्रेन की चाल कितनी हो जाएगी पैंतालीस पचास माइनस पाँच पैंतालीस, दस सेकंड में पार करती है तो गुणा दस कर देंगे, तो ये लेंथ ऑफ ट्रेन कितनी आ गई साढ़े चार सौ मीटर। अब उसको किसको पार करना है प्लेटफॉर्म को पार करना है, तो ट्रेन की लंबाई और प्लेटफॉर्म की लंबाई साढ़े चार सौ और साढ़े पाँच सौ कितनी हो जाएगी आपकी जी एक हजार हो जाएगी। किसे पार करना है इसको पार करना है पचास की चाल से, तो टाइम बराबर क्या होता है दूरी और बटे कितना चाल, तो पचास दूनी सौ, कितना आंसर आ गया बीस सेकंड। तो आपका आंसर क्या हो जाएगा बीस सेकंड, ठीक है। अगला क्वेश्चन, हाँ ये देखिए चार सेब और पांच आम का मूल्य पैंतीस रुपये, तो मान लो आप कि सेब का मूल्य x है आम का y है, तो चार एक्स प्लस पांच वाई बराबर कितना पैंतीस है ना। और सेब के मूल्य में चालीस परसेंट की वृद्धि, तो चार थी मान लो वो चालीस परसेंट की वृद्धि यानी एक सौ चालीस परसेंट हो गई, तो कितनी हो जाएगी चार का एक सौ चालीस परसेंट कितना होता है फाइव पॉइंट सिक्स एक्स।
प्लस दूसरी वाली चालीस परसेंट कम हो गई, यानी कितनी होगी साठ परसेंट, तो छः पंचे तीस, यानी दूसरी वाली कितनी होगी थ्री वाई। ऐसा करने से मूल्य क्या हो गया ट्वेंटी नाइन, तो बराबर की कितना हो जाएगा ये ट्वेंटी नाइन, है ना। अब आप क्या करो, ये आपका दो लीनियर इक्वेशंस आ गई। लीनियर इक्वेशंस को हम चार तरीके से सॉल्व कर सकते हैं। अभी हम क्या करेंगे, इसमें आपको y की वैल्यू इक्वेट बराबर कर देंगे, तो इसमें कर देंगे हम तीन से गुणा, इसमें कर देंगे हम पाँच से गुणा, तो कितना हो जाएगा तीन चौके बारह एक्स प्लस तीन पाँचे पंद्रह वाई, तीन पाँच पंद्रह, तीन तरीके नौ कितना एक सौ पाँच, पाँच किसमें है तो कितना हो जाएगा पाँच छक्का तीस और पचम पच्चीस, तो कितना हो जाएगा अट्ठाईस एक्स प्लस पाँच तिया पंद्रह वाई बराबर पाँच नारे पैंतालीस की पाँच हासिल की आई चार, पाँच दूनी दस और चार चौदह। अब इसको घटा देंगे, इस वाली में से इसको घटा देंगे, तो अट्ठाईस में से बारह गए कितने एक्स सोलह एक्स, पंद्रह वाई से पंद्रह वाई कट जाएगा, एक सौ पैंतालीस में से एक सौ पाँच गए तो कितने बचेंगे चालीस, ठीक है। तो x बराबर कितना आ गया चालीस और बटे सोलह, यानी कि आठ पंचे चालीस और आठ दूनी सोलह, तो x की वैल्यू कितनी आ गई ढाई, यानी जो सेब की कीमत है वो कितनी है ढाई रुपए। अब x की वैल्यू आप चाहे इसमें पुट कर दो और चाहे इसमें पुट कर दो, बात कैसी है बराबर। हम x की वैल्यू आ गई तो y की निकालना है, तो अब यहाँ पुट कर दे रहे हैं, तो चार x plus five y is equal to thirty five. X की वैल्यू कितनी है टू पॉइंट फाइव, तो चार गुणे two point five plus five y is equal to पैंतीस, ढाई चौकी कितना होता है दस, दस वहां जाएगा तो माइनस का हो जाएगा, तो five y is equal to कितना आ जाएगा पच्चीस, तो y is equal to कितना आ गया पाँच। तो आम की कीमत है पाँच रुपये और सेब की कीमत है ढाई रुपये, तो ढाई और पाँच को हम जोड़ देंगे तो दोनों की कीमत कितनी आ जाएगी साढ़े सात रुपये। तो हमारा कौन सा आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए हमारा आंसर हो जाएगा। ठीक है, अगला प्रश्न ये देखिए क्या बोला, साढ़े चार हजार रुपये को दो भागों में इस प्रकार विभाजित किया गया कि एक को आठ परसेंट पे दूसरे को नौ परसेंट पे, और वार्षिक आय थ्री एट्टी सेवन है। तो देखिए <clears throat> आपको क्या करना है, दूसरा भाग बताना है। तो एक भाग को आठ परसेंट पे दिया गया, दूसरे भाग को नौ परसेंट पे दिया गया। अगर हमें बीच की रेट मिल जाएगी तो हमारा आंसर आ जाएगा। तो हमें चूंकि रेट पैसा दे रखा है तो हम रेट निकाल लेंगे। रेट क्या होता है, सब एस आई है ना, इंटू हंड्रेड अपन कितना पी, पी कितना है आपका पैंतालीस सौ। इसको सॉल्व कर दीजिए तो जीरो से जीरो कट गया है ना। ये कितना हो जाएगा आपका तीन एकम तीन, तीन पाँच पंद्रह, तीन एकम तीन, तीन दूनी छः और तीन नाम सत्ताईस। फिर काट दीजिए तीन पाँच पंद्रह, तीन चौके बारह और तीन तरीके नौ। अब आर कितना आ गया इसमें पाँच अट्ठे चालीस और पाँच छः का 8.6%, यानी जो 387 रुपये मिला उसकी जो फाइनल रेट थी वो 8.6%, तो यहाँ पे 8.6% रख दीजिए। अब एलिगेशन लगा दीजिए, 9 में से 8.6 जाएंगे तो कितने बचेंगे, 0.4 बचेंगे। 8.6 में से 8 जाएंगे तो कितने बचेंगे, आपकी 0.6 बचेंगे। पॉइंट से पॉइंट कट गया, टू टू जा फोर और टू थ्री जा सिक्स, यानी टू रेशियो थ्री में पैसे बांटे गए। 2 और 3 कितना होता है, 5 यूनिट। 5 यूनिट किसके बराबर, 4500 के बराबर। तो एक यूनिट किसके बराबर, 900 के बराबर। उसने क्या पूछा आपसे, सेकंड पार्ट। सेकंड पार्ट क्या है, 3, तो 3 यूनिट किसके बराबर, 2700 के बराबर। तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा, सी हमारा आंसर हो जाएगा। ठीक है, अगला प्रश्न <clears throat> ये क्या कह रहा है, सह केंद्रीय वृत्तियों की त्रिज्याएं आपको दे रखी हैं। पी क्यू बाह्य वृत्त का व्यास है, पी आर आंतरिक वृत्तों पर एक स्पर्श रेखा है, जो बिंदु एस को आंतरिक वृत्त पर स्पर्श करती है, तो त्रिभुज पी क्यू आर का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। तो देखिए सबसे पहले हम दो वृत्त बना लेंगे, है ना, एक ये वाला वृत्त रहा अंदर वाला, ठीक है, दूसरा वाला बना लेते हैं, ये आपका बाहर वाला वृत्त हो गया। ठीक है, अब देखिए पी क्यू बाह्य वृत्त का व्यास है, पी क्यू बाह्य वृत्त का व्यास है, तो ये हमने क्या कर लिया, बाह्य वृत्त का व्यास कर लिया। बात समझ पा रहे हैं, बाह्य वृत्त का व्यास, ये अपन ने पी मान लिया, ये क्या मान लिया, क्यू मान लिया। पी आर आंतरिक वृत्त पर एक स्पर्श रेखा है, पी आर, यानी यहां से स्टार्ट करना पड़ेगा, तो ये पी और ये क्या हो गया हमारा आर हो गया। ठीक है, इन दोनों को आप जोड़ दीजिए। तो क्या पूछ रहा है, एस को, यानी यहाँ पे एस है, ये, ये क्या है, एस है। ठीक है, पी क्यू आर का क्षेत्रफल, यानी कि आपको इस पूरे भाग का क्या बताना है, इस पूरे भाग का क्या बताना है, क्षेत्रफल बताना है। ठीक है, तो देखिए क्या करेंगे, तो हम क्या करेंगे अब समझते हैं। आपको अंदर वाले की त्रिज्या कितनी दे रखी, 6, यानी ये वाला जो पार्ट है ये कितना है, 6 है, है ना, और बाहर वाले की त्रिज्या कितनी है, 10, यानी ये यहां से ये 10 हो जाएगा तो ये भी 10 हो जाएगा, है ना। ये 6 है और ये 10 है, तो आपको पता है कि ये स्पर्श रेखा रेडियस में 90 डिग्री होती है, तो ये आपका क्या हो जाएगा, हाइपोटेन्यूज। ये 6 है, ये 10 है, तो जाहिर सी बात है ये कितना हो जाएगा, 8। और अगर ये वाला भाग 8 है तो ये वाला भी भाग 8 हो जाएगा, तो ये 8 और 8 16, 10 10 20, ये डबल है तो ये कितना हो जाएगा आपका 12 हो जाएगा। ठीक है, अब ये 12 हो गया तो ये आपका जो है क्या है, एक राइट एंगल ट्रायंगल है। तो 16 एक साइड क्या हो गई 12, एक साइड क्या हो गई 16, एक साइड क्या हो गई 20, तो ये राइट एंगल ट्रिपलेट्स है। तो area of triangle P Q R क्या आ जाएगा, P Q R is equal to one by two परपेंडिकुलर इनटू बेस, तो ये परपेंडिकुलर इनटू बेस, तो कितना हो जाएगा? दो अट्ठे सोलह, बारह अट्ठे छियानवे, तो आंसर कितना आ गया? छियानवे सेंटीमीटर स्क्वायर। आंसर कितना आ गया? छियानवे सेंटीमीटर स्क्वायर। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन। राधा ने एक कंप्यूटर को दस हजार में और सेंट्रल टेबल को पांच हजार में खरीदा। उसने कंप्यूटर को आठ परसेंट लाभ पे बेच दिया और कितने परसेंट पे बेचे कि पूरे लेन देन में दस परसेंट का लाभ हो। तो देखो पहली वाली दस हजार की है, दूसरी वाली पांच हजार की, यानी पंद्रह हजार सीपी हो गया। और नेट परसेंट चाहिए दस परसेंट, तो पंद्रह हजार का दस परसेंट कितना होता है? पंद्रह सौ रुपये, यानी पंद्रह सौ का लाभ चाहिए बराबर। पहली वाले को कितने में कितने में बेचा उसने? आठ परसेंट पे, तो दस हजार का आठ परसेंट कितना हो जाएगा? आठ सौ रुपये, है ना। प्लस अब पंद्रह सौ चाहिए नहीं, उसको कितने रुपए चाहिए? और सात सौ रुपये और चाहिए, कितने पे चाहिए उसको? सात सौ रुपये, पांच हजार रुपये चाहिए, तो रेट क्या हो जाएगा? सात सौ रुपया बटे पांच हजार इंटू कितना? हंड्रेड। तो डबल जीरो से डबल जीरो कट गया, एक जीरो से एक जीरो कट गया, कितना आ जाएगा? पांच एकम पांच और पांच चौके बीस। तो क्या आंसर आ गया? चौदह परसेंट हमारा आंसर हो जाएगा। ठीक है, अगला प्रश्न क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू क्या कह रहा है? दो हज़ार अठारह में सब्जियों का एकल उत्पादन, तो भाई ये दो हज़ार अठारह है, एकल उत्पादन बताना है तो दो हज़ार अठारह की सारी सब्जी जोड़ दीजिए आप, तो सात सौ और पाँच सौ बारह सौ और सत्तर बारह सौ सत्तर, तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा? बारह सौ सत्तर हो जाएगा। ठीक है, अगला देखिए ये क्या कह रहा है, अट्ठाईस परसेंट की छूट दी थी पहले से और ए ने थैला खरीदा तो उसको पुनः चौदह परसेंट की छूट मिल गई और उसने इतने का भुगतान किया, तो क्रय मूल्य उल्लेखित क्रय मूल्य क्या था? थैले लगे, थैले पर लगे टैग में उल्लेखित क्रय मूल्य क्या था? तो देखिए <clears throat> आप कुछ नहीं करना, मान लो कि उल्लेखित क्रय मूल्य एक्स था, अट्ठाईस परसेंट का डिस्काउंट ऑलरेडी था, तो अट्ठाईस परसेंट का था, इसका मतलब कितने परसेंट बाकी है भाई? बहत्तर परसेंट है ना, तो बहत्तर परसेंट वैल्यू पर दे, दे रहा था, फिर चौदह परसेंट डिस्काउंट मिल गया यानी कि एटी सिक्स परसेंट है ना, और ये किसके बराबर कर देना है आपको? Six one nine point two zero के बराबर आप इसको कर दीजिए। किसके बराबर? Six point two nine six six one nine point two zero के बराबर आप इसको कर दीजिए। तो आपका आंसर क्या है, इसको सॉल्व करेंगे आप, तो ये काट दीजिए पहले तो आप <clears throat> चार एकम चार, चार अट्ठे बत्तीस, चार पच्चीसम सौ, इसको काट दीजिए, दो चौके आठ, दो तिया छः बटे दो पंचे दस, ये क्या हो जाएगा एक्स बराबर छः सौ उन्नीस दशमलव दो जीरो गुणा पच्चीस गुणा पचास बटे अठारह गुणा कितना तैतालीस। तो आपकी एक्स की जो वैल्यू है वो कितनी आ जाएगी? एक हजार आ जाएगी। कितनी आ जाएगी? एक हजार। तो आपका आंसर क्या हो जाएगा? डी, एक हजार आपका आंसर हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन, ए बी सी एक कार्य को क्रमशः 10, 15 और 30 दिन में करते हैं। तो देखिए ए ए रहा, ये बी रहा और ये सी रहा। ए बी ये सी है, ये क्या है, सी है। तो ए बी और सी कितने दिन में ये करता है, 10 दिन में। ये कितने दिन में, ये वाला करता है 15 दिन में। ये कितने दिन में, ये वाला करता है 30 दिन में। तो 10 दिन, 15 दिन और 30 दिन का आप एलसीएम ले लीजिए, कितना आ जाएगा, एलसीएम आपका आ जाएगा 30। यानी कि जो टोटल हमारा काम है वो कितना है, 30 है। और इसे करवाना कितना है, 40%। तो 30 का जो 40% है वो कितना हो जाता है, 12 हो जाता है। यानी हमें केवल 12 काम ही करना है। और कौन-कौन कर रहा है इसको देखते हैं। बी और सी दोनों प्रत्येक तीसरे दिन मदद करते हैं, यानी ए कंटिन्यू है और ए की मदद बी सी तीसरे दिन करने आएंगे। तो हम ये देखते हैं कि ए करता कितना है, 10 तिया 30, 15 दूनी 30 और 30 से कम 30। तो ये कितना करता है, 3। तो पहले दिन ये 3 कर लेगा, दूसरे दिन ये 3 कर लेगा। फिर ये बी और सी एक मदद करने आएंगे तो बी सी कितनी हेल्प करेंगे, 2 और 1 3 और हेल्प करेंगे, 3 और 3 6 और 6 और 6 12, काम पूरा हो गया। तो ये पहला दिन, ये दूसरा दिन, ये तीसरा दिन, यानी सारा का सारा काम जो है वो 3 दिन में क्या हो जाएगा, कंप्लीट हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन ये क्या कह रहा है, ये वैल्यू इसके बराबर है। ठीक है, तो आपको tan square theta cosec square theta minus sec square theta plus two की वैल्यू निकालनी है। इस प्रश्न में आप क्या करें, केवल थीटा की वैल्यू 45 रख दें। कितनी रख दें, थीटा की वैल्यू कितनी, 45 डिग्री। तो जब थीटा की वैल्यू 45 डिग्री रखेंगे तो ये वाला जो पार्ट है इसके क्या हो जाएगा, बराबर हो जाएगा। तो tan 45 की वैल्यू आप यहाँ रख दीजिए, 1 कोसेक 45 और सेक 45 कट जाएगा। ठीक है, <clears throat> और 1 प्लस टू क्या आ जाएगा, 3। तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, 3। ठीक है, यदि आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन भी प्रेस कर दें, और जिससे कि आपको हमारा आने वाला नया वीडियो का अपडेट सबसे पहले मिल सके। ठीक है, और अपने दोस्तों के बीच शेयर भी करें। जय हिंद, जय भारत।